कानपुर में स्नातक शिक्षक एमएलसी सीट के लिए मतदान किया जा रहा है। मतदाता में उत्साह देखा जा रहा है। घर से निकल करके मतदाता अपने नए जनप्रतिनिधि को चुनने के लिए बिल्कुल तैयार दिखते हैं। शिक्षक और स्नातक सीट के लिए कानपुर की सीट कानपुर नगर, कानपुर देहात और उन्नाव से मिलकर के बनती है। 19 प्रत्याशी दोनों सीटों पर अपनी किस्मत को आजमा रहे हैं। दो लाख सत्ताईस हजार से ज्यादा मतदाता हैं। एक एक करके जो मतदाता हमारे साथ हैं उनसे बात कर लेते हैं। क्या नाम है आपका?
डॉक्टर प्रिया आनंद श्रीवास्तव।
अच्छा, आपने शिक्षक एमएलसी सीट के लिए आपने अच्छा, क्या मुद्दे रहे आप लोगों के शिक्षकों के?
जी बिल्कुल। देखिए, बीइंग अ टीचर एक OPS एक बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा हमारे लिए।
जी।
इसके अलावा एक बहुत बड़ी समस्या है कि जो हमारे शिक्षक साथी हैं उनकी ड्यूटीज़ जो है वो शैक्षिक कार्यों से इतर अन्य कार्यों में लगा दी जाती है, जो हमारे लिए बहुत चैलेंजिंग होता है।
हम्म। जी।
हमारा टीचिंग, हमारा व्यवस्था प्रभावित होती है उससे।
हम्म।
तो उसके लिए भी हम चाहेंगे कि हमारी आवाज़ को पहुंचाया जाए ऊपर तक।
हम्म।
इसलिए हमने ये डिसाइड किया कि अपने उपयुक्त प्रत्याशी को वहाँ तक पहुँचाएंगे और अपनी बात को उनके जरिए वहाँ तक पहुँचाना ही मेन उद्देश्य था।
बिल्कुल ठीक है, शिक्षक राह दिखाता है समाज की, इसलिए अपने मुद्दे बहुत क्लियर हैं। आप बताइए, आपका नाम क्या है?
मैं भी शिक्षक हूँ तो मैं मेरा भी सेम जो इन्होंने बताया कि OPS और मेन टीचर्स को जो दूसरे कामों में लगा दिया जाता है उनसे हटाया हटा के सिर्फ टीचिंग का काम करने दिया जाए उनको।
जी। कई बार आप लोग ऐसे मुद्दे उठाते रहते हैं कि लगता है कि कोई ऐसा आप लोगों की समस्याओं को सॉल्व करने के लिए सीरियस गंभीर है कुछ ऐसा?
जी, अब <laughs> देखिए क्या होता है, अब क्या बताएं।
मांग करना हमारा
मांग करना हमारा फर्ज है, वो हम करेंगे, बाकी जो होगा वो देखा जाएगा।
हाँ। क्या नाम है आपका मैडम?
विनय त्रिपाठी।
आपने भी शिक्षक के लिए डाला है?
यस सर, हाँ।
अच्छा, आप लोगों के क्या मुद्दे रहे हैं?
हम लोगों का सेम यही कि टीचर को टीचिंग के काम में लगाया जाए और अदर कार्यों में नहीं उनका, क्योंकि उनका वो शिक्षा जो है, शिक्षण का वो प्रभावित होता है उससे।
हाँ।
हाँ।
प्रभावित होता है। आप भाई साहब,
अरे हम तो ये चाहते हैं
आपने वोट डाला है?
ये बेरोजगारी, स्वास्थ्य, साफ सफाई, इन्हीं सब मुद्दों पे डाला कि भाई ऐसा कोई आदमी आवे जो हमारे बेरोज जो हमारे साथी हैं जो बहुत से पढ़े लिखे बेरोजगार हैं, हाँ, और साफ सफाई आप लोग खुद ही देख लीजिए सामने कितने सब कूड़ा करकट या कोई कोई विशेष ध्यान देने वाला ऐसा कोई प्रत्याशी हो जो इन सब कामों पर ध्यान दे।
जी।
और
क्या मुद्दे रहे भाई साहब?
मुद्दा एक तो स्नातकों का है, मतलब नौकरी का है, उनका सबका है, ये सब चीज़ें हैं जो इनके अंडर में आती हैं।
आती हैं।
भाई साफ सफाई तो ये उतना इनके में नहीं आता है, ये सब चीज़ें हैं, इस पर ही ध्यान दें थोड़ा।
अच्छा, शिक्षक एमएलसी के लिए आपने डाला है।
हाँ,
अच्छा, शिक्षकों शिक्षक होने के नाते तमाम हम शिक्षकों से बात कर रहे हैं, बड़ा दर्द आ रहा है।
हमने तो स्नातक में डाला है।
हम लोग स्नातक।
जी, आपने स्नातक में डाला है, तो आप लोगों को क्या लगता है कि बेरोजगारी समस्या बड़ी है, उसका सोल्यूशन मिलना चाहिए?
नहीं, सोल्यूशन के इस पे काम चल रहा है, लेकिन चूंकि एक सबसे बड़ी जो अपने लोगों के यहाँ दिक्कत है ना, वो सबसे बड़ी समस्या आबादी की है।
हाँ।
आबादी हर जगह आड़े आ जाती है, ये सबसे बड़ी समस्या है।
अपने जनप्रतिनिधियों को चुनने के लिए मतदाता घर से बाहर निकले हैं और अपने दिमाग में उन मुद्दों को भी लेकर के निकले हैं जिन मुद्दों पर अपने नए जनप्रतिनिधि को वो चुनने जा रहे हैं। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।